पार हुआ, गोहाती में आया, लेकिन मा कमखा का मंदिर दर्शन नहीं किया पर आपने आगे बारा दक्तर भुपेन हजरीका का समाधी से आप गुजरे आपने भुपेन हजरीका का समाधी में भी 2 मिनित नहीं रूके फिर आगे जाके आपने जो असाम का कॉमीनियल हर्मोनी का जो एक बहुत बड़ा रिफ्लेक्शन है हॉईगीरिप माधव और पौामक का टेंपल हिंडू मुसल्मान दुनों समुदाई का लोग जिसको बहुत मानते है और टेंपल का सामने आप गुजरे लोग उहां में खारे थे आपको वेलकम करने के लिए आपने उहां में भी नहीं गिया फिर आपने बड़पेटा से गुजरे पादबावखी सत्र में महापुरु स्रीमान संकरडेव में जीवन का सबसे अमुल्ल समय उही था अगर बड़ड़वा में आपका दर्शन नहीं मिला आप पादबावसी सत्र में क्यों नहीं गिया फिर बड़पेटा सत्र जो असाम का सबसे बड़ा सत्र है बड़ड़वा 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 तो आपका मतलब क्या था? आप असाम आया लासित बरफुकन का समाधी में नहीं गिया, आपने असाम आया भुपेन हजरिका का समाधी से गुजरा, आपने भुपेन हजरिका का समाधी में दो मिनित नहीं रुका, आपने बरपेटा पादबाउसी सत्र में नहीं गिया, आपन करने के लिए मैं माना किया था मैं तू उल्टा कॉंग्रेस से लोगों को बताया कि भाई बत्रद्रबा कोई कारण में अगर नहीं भी गिया कम से कम पाद बाउखीर तक उनको लेके जाओ अच्छा लगेगा पिर हमारा लोगों ने बताया कि आईए आपको कमा एक सा मा का आप दर्शन करके जाएए उनका तीम भी गिया रेकी भी किया आप खबर लिजे उनका तीम ने मा का मंदिर का रेकी भी किया जाने का लेकिन मा का मंदिर में नहीं गिया तो ये याट्रा क्या याट्रा था और याट्रा का शमाई देखिये आसाम में एक बहुत बड़ा community class खारा करने के लिए उन्हें सरयन रशा था गोहाती में तो उनका ये झलग हमें देखने के लिए मिला था लेकिन उनका बहुत बड़ा conspiracy था कि राम मंदिर का प्रानपटिस्ता का समय में आसाम से गुजरे और आसाम में बहुत बड़ा clash हो जाए लेकिन हमारा party का लोग या जो भी रामभक लोग सबने काफी अपने आपको restrain किया और आसाम में गरवरी होने नहीं दिया तो इसलिए मैं आसाम बाशिव को ध्यानबाद देता हूँ और राहुल जी मैं आपको बोलना साथा हूँ कि आपने लासिब बरफुकन का समाधी में नहीं जाके आपने बरपेटा पादबाउसी सत्रों में नहीं जाके आपने मा कमाइखा मंदिर में नहीं जाके आपने धुबरी गुरुद्वरा में नहीं जाके आपने जो आपका अपने अहंकर दिखाया या अहंकर को असाम का जनता अच्छा से आपको लोग सभा सुनाओ में आपको डेख लेगा ये मैं आपको आज ही कमिट्मेंट देता हू आप मेरा कमिट्मेंट ले लीजिए असाम में पहले से भी कम सित मिलेगा कॉंग्रेस को और अच्छा अच्छा भोत का मर्जिन से हम लोग कॉंग्रेस पार्टी को हराऊंगा ये भी वादा आप आज ही मेरे से ले लीजिए प्रुम पार्टी कर दो अच्छा आप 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 सुछ आप से लीजिए